वेल स्टूडेंट्स, तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा दस अंग्रेजी की बुक फर्स्ट फ्लाइट का fifth chapter the hundred dresses part one. और आज के इस वीडियो में हम इस चैप्टर को पूरा करेंगे। तो यहाँ पर भी हम इस चैप्टर का अंग्रेजी से हिंदी में एक्सप्लेनेशन करेंगे, अनुवाद करेंगे। इसके अलावा जो भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स आएंगे उनकी भी हम हिंदी मीनिंग्स देखेंगे और अंत में इसके जो शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको भी हम यहाँ पर हल करेंगे, जो कि आपके परीक्षा में आ सकते हैं। इसलिए बने रहे मेरे साथ और देखें वीडियो को शुरू से अंत तक, और प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। तो आइए शुरू करते हैं। Let's start. Today even though they had been late to school, आज हालांकि वे स्कूल के लिए लेट हो गई थी, मेडी वाज ग्लेड, मेडी को इस बात की खुशी थी कि she had not had to make fun of Wanda, कि उसे बांदा का मजाक उड़ाना नहीं पड़ा था। She worked her arithmetic problems absent mindedly, और विद्यालय में आ, मेडी ने अपनी अर्थमेटिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व की। कहने का मतलब उसने अंकगणित के सवाल बड़े एबसेंट माइंडली किए, मतलब बड़ी बेध्यानी में, यानी बिल्कुल ध्यान नहीं था उसका। एट टाइम्स एट, आठ गुणा आठ, लेट सी, आओ देखते हैं। She wished she had the nerve, उसने मन में ये कामना की कि उसके अंदर इतना भरोसा आ जाए, इतनी नर्व पैदा हो जाए कि वो पैगी को एक इस मामले में एक नोट लिखे, कहने का मतलब एक पत्र लिखे। बिकॉज शी न्यू, क्योंकि वो जानती थी कि she never would have the courage, कि उसके अंदर कभी भी इतना साहस नहीं होगा to speak right out to Peggy, कि वो सीधे ही पैगी से जाकर के ये कह दे, to say hey Peg let's stop asking Wanda how many dresses she has, कि पैग अब हमको बांदा के साथ मजाक करना बंद कर देना चाहिए, उससे ये पूछना बंद कर देना चाहिए कि तुम्हारे पास कितनी पोशाकें हैं। When she finished her arithmetic, और जब उसने अपने अंकगणित के सवाल पूरे कर लिए तो she did start a note to Peggy, तो उसने पैगी को एक पत्र लिखना शुरू कर दिया। और सडनली शी पास्ड, और पत्र लिखते लिखते अचानक वो रुक गई, पास हो गई। पास का मतलब होता है रुकना। एंड शडर्ड, और कांप गई। शडर का मतलब कांपना। क्यों कांप गई वो, क्यों रुक गई? क्योंकि शी पिक्चर्ड हरसेल्फ, उसने अपने आप को, अपने आप की तस्वीर देखी in the school yard, school के अहाते में।
किस बात की? A new target for Peggy and the girls, यानी दूसरी लड़कियाँ और पेगी के लिए एक नए टारगेट के रूप में, कि जैसे उन्होंने बांदा को छोड़ दिया और उसका नंबर ले लिया। Peggy might ask her, Peggy उससे ये पूछ सकती थी कि where she got the dress, कि उसने अपनी वो पोशाक कहाँ से प्राप्त की, that she had on, जो उसने पहन रखी थी। And Maddie would have to say, और मैडी ये कहेगी इसके जवाब में कि it was one of Peggy's old ones, कि ये पेगी की पुरानी पोशाकों में से एक है, दैट मैडीज मदर, जिसको मैडी की माँ ने हैड ट्राइड टू डिस्गाइज, छुपाने की कोशिश की थी, विद न्यू ट्रिमिंग्स, नई गोटा पत्ती लगा करके, so no one in room thirteen would recognise it, जिससे कि रूम नंबर थर्टीन में कोई उसे पहचान नहीं सके कि ये पेगी वाली ड्रेस है। रिकॉग्नाइज यानी पहचानना। If only Peggy would decide of her own accord, फिर उसने मन में ये सोचा कि काश पेगी खुद ही ये डिसाइड कर ले अपनी ही शर्तों पर, किस क्या चीज़ की डिसाइड कर ले, क्या चीज़ का निर्णय ले ले। Stop having fun with Wanda, यानी पागा यानी बांदा के साथ मजाक उड़ाना बंद कर दे। इस तरह आ, उसने सोचा मन में। Oh well, Maddie ran her hand through her short blonde hair, तब मैगी ने अपने छोटे लाल रंग के बालों में अपने हाथ को फिराया, एज दो जैसे कि to push the uncomfortable thoughts away, जैसे कि वो अनकंफर्टेबल थॉट्स को दूर भगाना चाहती हो, यानी बेकार के विचारों को अपने दिमाग से हटाना चाहती हो। What difference did it make, इससे क्या फ़र्क पड़ा। Slowly Maddie tore into bits the note, धीरे से मैडी ने उस पत्र के छोटे छोटे टुकड़े कर दिए। शी हैड स्टार्टेड, जो उसने लिखना शुरू किया था। She was Peggy's best friend, वो पेगी की सबसे अच्छी सहेली थी। And Peggy was the best liked girl, और पेगी सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली लड़की थी इन the hall room, पूरे कमरे के अंदर। Peggy could not possibly do anything, Peggy कोई भी संभवतया ऐसा काम नहीं कर सकती थी दैट वाज रियली रॉन्ग, जो वास्तव में गलत हो। शी थॉट, उसने सोचा। एज फॉर वांदा, और जहाँ तक वांदा की बात है, she was just some girl, वो ठीक उन लड़कियों में से एक लड़की थी who lived up on Boggins Heights, जो बॉगिन्स हाइट्स में रहती थी।
And stood alone in the school yard और वो स्कूल के अहाते में अकेली खड़ी रहती थी। She scarcely ever said anything to anybody वह मुश्किल से ही किसी व्यक्ति को कोई एक शब्द भी बोलती थी। कहने का मतलब वो किसी से कोई बात नहीं करती थी। स्केर्सली का मतलब मुश्किल से। The only time she talked was सिर्फ़ एक ही समय था जब वो बात करती थी और वो समय कौन सा था? In the school yard school yard के अंदर अबाउट हर हंड्रेड ड्रेसेस सिर्फ़ अपनी सौ पोशाकों के बारे में, यानी सिर्फ़ स्कूल के यार्ड में सिर्फ़ एक ही बार, एक ही समय होता था जब वो अपनी सौ पोशाकों की बात करती थी। मैडी रिमेंबर्ड हर टेलिंग मैगी को, मैडी को याद आया उसे ये कहते हुए about one of her dresses अपनी एक ड्रेस के बारे में। आ, किस ड्रेस के बारे में? Pale blue with coloured trimmings अपनी पहले ब्लू वाली यानी हल्के नीले रंग की पोशाक जिसमें गोटा पत्ती लगी हुई थी ट्रिमिंग्स लगी हुई थी। एंड शी रिमेंबर्ड अनदर उसे एक दूसरी पोशाक की भी याद आई जिसके बारे में बांदा ने कहा था that was brilliant jungle green with a red sash जो कि बिल्कुल जंगल जैसे हरे रंग की थी और जिसमें लाल रंग का दुपट्टा भी लगा हुआ था red sash. You would look like a Christmas tree in that the girls had said in pretended admiration. तब लड़कियों ने बनावटी प्रशंसा में प्रिटेंडेड एडमिरेशन एडमिरेशन यानी प्रशंसा और प्रिटेंडेड का मतलब बनावटी। तब लड़कियों ने बनावटी प्रशंसा में उससे कहा था कि आप तो इसमें एक क्रिसमस ट्री की तरह लगोगी। थिंकिंग अबाउट बांदा बांदा के बारे में सोचते हुए एंड हर हंड्रेड ड्रेसेस और उसकी सौ पासों पोशाकों के बारे में सोचते हुए जो कि are lined up in the closet जो कि अलमारी में करीने से लगी हुई थी। Maddie began to wonder Maggie Maddie को आश्चर्य, यानी मैगी ने, मैडी ने आश्चर्य करना शुरू कर दिया कि who was going to win the drawing and colouring contest. Drawing यानी चित्र बनाने और उनमें रंग भरने की जो प्रतियोगिता थी, जो कंटेस्ट था, उसका विजेता कौन बनने वाला था? फॉर गर्ल्स, लड़कियों के लिए this contest considered of designing dresses. लड़कियों के लिए ये प्रतियोगिता जो थी वो डिज़ाइनिंग ड्रेसेज की थी, यानी ड्रेस की डिज़ाइनिंग के ऊपर थी। एंड फॉर बॉयज़, और लड़कों के लिए ये कंटेस्ट किसके लिए था? Of designing motor boats, motor boat की डिज़ाइनिंग करने के लिए। प्रोबेबली, संभवतया, Peggy would win the girls medal, संभवतया पैगी लड़कियों का मेडल जीतेगी। Peggy drew better than anyone else, Peggy किसी भी अन्य से ज़्यादा अच्छा ड्राइंग कर सकती थी इन द रूम, उस कमरे के अंदर। एट लीस्ट, कम से कम, that's what everybody thought, सिर्फ यही, कम से कम यही बात थी जो हर बच्चा सोचता था। She could copy a picture, वो किसी भी पिक्चर की कॉपी कर सकती थी, यानी नकल कर सकती थी इन ए मैगजीन, किसी भी पत्रिका में से, और सम फिल्म स्टार्स हेड, या किसी भी फिल्म के एक्टर का चेहरा बना सकती थी, so that you could almost tell who it was, और इतना अच्छा बना सकती थी कि आप उस चेहरे को देख करके पहचान सकते थे कि ये किस एक्टर का चेहरा था। ओ मैडी वाज श्योर, अरे मैडी को पूरा भरोसा था कि पैगी वुड विन, कि पैगी ही जीतेगी। वेल, ठीक है, tomorrow the teacher was going to announce, अगले दिन टीचर अनाउंस करने वाली थी, घोषणा करने वाली थी द विनर्स, विजेताओं की। Then they would know, तब वे सब जान जाएंगे। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, इट वाज ड्रिजलिंग, ड्रिजलिंग हो रही थी, कहने का मतलब हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। मैडी एंड पैगी, और मैगी और पैगी हरीड टू स्कूल, तेजी के साथ स्कूल जा रही थी। अंडर पैगीज अम्ब्रेला, पैगी के छाते में, कहने का मतलब पैगी का जो छाता था उसी में दोनों उस छाते के अंदर स्कूल तेजी के साथ जा रही थी। Naturally on a day like this, naturally इस तरह के दिन, they didn't wait for Wanda, वे बांदा का इंतज़ार उन्होंने नहीं किया, बांदा पेंट्रोस्की का। On the corner of Oliver Street, Oliver Street की गली, यानी स्ट्रीट का मतलब होता है गली, यानी ओलिवर स्ट्रीट के कोने पर खड़े होकर के, the street that far far away, ये गली जो कि बहुत ज़्यादा दूर थी, under the rail road tracks, और ये रेल रोड के पगडंडी में होकर के निकलती थी, उसके नीचे होकर निकलती थी, एंड ऑफ द हिल, और ऊपर पहाड़ी पर जाती थी, लेड टू बॉगिन हाइट्स, और इस तरह ये पगडंडी चलती हुई बॉगिन हाइट्स तक पहुंचती थी। ये पूरा का पूरा रास्ता यहाँ पर बताया गया कि वो बांदा जो है किस तरह वॉकिंग हाइट से विद्यालय आती थी। Anyway they weren't taking chances वे किसी भी तरह का चांस नहीं ले रही थी ऑन बीइंग लेट टुडे कम से कम आज के दिन। बिकॉज़ टुडे वाज इम्पोर्टेंट क्योंकि आज का दिन बहुत ही इम्पोर्टेंट था, बहुत ही महत्वपूर्ण था। Do you think Miss Mason will announce the winners today asked Peggy तो पेगी ने पूछा अपनी सहेली मैडी से कि क्या आप ये सोचती हैं कि मिस मेसन जो है आज विजेताओं की घोषणा करेगी? Oh I hope so the minute we get in said Maddie of course you will win Peg तब मैडी ने कहा कि मुझे ऐसी ही आशा है कि जैसे ही हम अंदर पहुँचेंगे वास्तव में पैग तुम जीत जाओगी। Hope so said Peggy eagerly तब पेगी ने भी बड़ी ईगरली यानी उत्सुकता के साथ कहा कि मुझे भी ऐसी ही आशा है। The minute they entered the classroom और जिस मिनट यानी जिस क्षण उन्होंने कक्षा के कमरे में एंट्री ली यानी वो उन्होंने प्रवेश किया तो they stopped short and gasped तब वे थोड़ी सी दूर यानी कमरे से थोड़ी शॉर्ट ही खड़ी होगी यानी थोड़ी दूरी पर खड़ी होगी और गैस्प्ड यानी हाँफने लगी। There were drawings क्यों हाँफने लगी? क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी ड्राइंग्स थी। ऑल ओवर द रूम सारे कमरे के अंदर। ऑन एवरी लेज हर टांड पर एंड विंडो सिल हर खिड़की खिड़की पर। डेजलिंग कलर्स चमचमाते रंगों वाली एंड ब्रिलियंट और बहुत ही चमकदार। लेविश डिजाइंस बहुत ही सुंदर और चमकदार डिजाइंस थी। चमकदार चित्र थे। Are drawn on great sheets of wrapping paper और सारी की सारी तस्वीरें गोल गोल लपेटे जा सकने वाले मोटे मोटे कागज़ की सीटों बड़े बड़े कागज़ की सीटों पर बनाई गई थी। ग्रेट सीट्स यानी बड़ी बड़ी सीटें कागज़ की रैपिंग पेपर जिनको गोल गोल लपेटा जा सके। There must have been a hundred of them ये जो तस्वीरें थी वहाँ उस कमरे में, वो मस्ट हैव बीन हंड्रेड यानी लगभग सौ के आसपास थी। आर लाइंड अप और सब करीने से लगी हुई थी। These must be the drawings for the contest और ये सारी की सारी तस्वीरें निश्चित रूप से प्रतियोगिता में, प्रतियोगिता की होनी चाहिए थी। दे वर हाँ वे थी। एवरीबॉडी स्टॉप्ड हर कोई उन तस्वीरों को देख करके रुक गया एंड विसल्ड और मरमर्ड एडमायरिंगली हर किसी ने किसी के मुँह से सीटी की आवाज़ निकलने लगी उनको देख करके और हर व्यक्ति जो भी देखता वो बहुत ही एडमायरिंगली यानी बहुत ही प्रशंसा के साथ बुदबुदाता, होठों ही होठों में प्रशंसा करता।
As soon as the class had assembled, और जैसे ही पूरी कक्षा इकट्ठी हुई, असेंबल हुई, तो Miss Mason announced the winners, Miss Mason ने विजेताओं की घोषणा की। Jack Bagels had won the boys, Jack Bagels नाम के लड़के ने लड़कों वाली प्रतियोगिता जीती थी। शी सेड, उसने कहा, यानी मिस मेसन ने कहा, टीचर ने, एंड हिज डिज़ाइन, और उसकी जो डिज़ाइन है फॉर एन आउटबोर्ड मोटर, जो कि आउटबोर्ड मोटर के बारे में थी, वाज ऑन एग्जीबिशन, वो एग्जीबिशन के लिए रख दी गई थी, प्रदर्शनी के लिए रख दी गई थी, इन रूम ट्वेल्व, कमरा नंबर बारह के अंदर, अलॉन्ग विद द स्केचेज, और अन्य दूसरे चित्रों के साथ, by all the other boys, दूसरे लड़कों के, यानी दूसरे लड़कों की जो तस्वीरें थी उनके साथ आ, उस लड़के की तस्वीर को भी रूम नंबर बारह में प्रदर्शनी के लिए रख दिया गया था। इस तरह की घोषणा टीचर ने की। फिर आगे उसने बताया कि एज फॉर द गर्ल्स, कि जहाँ तक लड़कियों का सवाल है, शी सेड, उसने कहा, although just one or two sketches, कि यद्यपि एक या दो चित्र ही वर सबमिटेड, जमा कराए गए थे। सबमिटेड का मतलब जमा कराना, बाय मोस्ट, अधिकांश लड़कियों के द्वारा, यानी उसने बताया कि अधिकांश लड़कियों के द्वारा एक या दो चित्र ही जमा कराए गए थे। आगे उसने बताया कि वन गर्ल, लेकिन एक लड़की, लेकिन एक लड़की ऐसी थी, and room thirteen should be proud of her, यानी एक लड़की ऐसी थी जिसने एक दो से ज़्यादा चित्र जमा कराए थे। और आगे बताया मिस मेसन ने कि रूम नंबर थर्टीन के बच्चों को उसके ऊपर, यानी उस लड़की के ऊपर गर्व करना चाहिए, प्राउड करना चाहिए। दिस वन गर्ल, इस अकेली लड़की ने एक्चुअली वास्तव में ड्रू बनाए थे वन हंड्रेड डिजाइंस, एक सौ चित्र, ऑल डिफरेंट, सारे के सारे बिल्कुल अलग, यानी हर तस्वीर दूसरी से अलग थी, एंड ऑल ब्यूटीफुल, और प्रत्येक जो तस्वीर बनाई थी वो सारी की सारी ब्यूटीफुल थी। In the opinion of the जजेस, जजों के विचार में, any one of the drawings, इनमें से प्रत्येक जो ड्राइंग थी, इज़ वर्दी ऑफ विनिंग, वो विजेता बनने की हकदार थी, यानी विजेता बनने के योग्य थी, वर्दी थी। वर्दी का मतलब योग्य होना, तो is worthy of winning the prize, यानी इनाम जीतने की हकदार थी। I am very happy to say, मुझे ये कहते हुए बहुत खुशी है, दैट वांदा पेंट्रोस्की, कि Wanda Petrowski is the winner of the girls medal. यानी तब मिस मेसन ने कहा कि वांदा लड़कियों के मेडल जीतने, यानी लड़कियों का जो मेडल है वो वांदा पेंट्रोस्की उसकी विजेता है।
अनफॉर्चुनेटली, लेकिन दुर्भाग्य से आगे कहा उसने कि Wanda has been absent from school, कि वांदा स्कूल से एबसेंट रह रही है फॉर सम डेज, कुछ दिनों से, एंड इज़ नॉट हियर, और वो यहाँ नहीं है, टू रिसीव द एप्लाउस, इस सम्मान को प्राप्त करने के लिए, इन तालियों को प्राप्त करने के लिए, that is due to her, जो उसके लिए है, यानी ये जो सम्मान है जो उसके लिए यहाँ पर प्रदर्शित किया जा रहा है, यानी जो बच्चे ताली बजा रहे हैं उसकी प्रशंसा करें, उसको प्राप्त करने के लिए वो यहाँ आज मौजूद नहीं है। Let us hope, हमें आशा करनी चाहिए कि she will be back tomorrow, कि वो कल वापिस आ जाएगी। Now class, अब सभी कक्षा के बच्चों, you may file around the room quietly, आप सब चुपचाप पूरे कमरे का लाइन बना करके चक्कर लगा सकते हैं। And look at her exquisite drawings, और आप उसकी अच्छी कृतियों को देख सकते हैं, यानी उसके द्वारा बनाई गई जो शानदार ड्राइंग्स हैं, जो एग्जीक्वाइज एग्जीक्वाइट ड्राइंग्स हैं, उनको आप देख सकते हैं। The children burst into applause, बच्चों, बच्चे जो थे वो तालियों, तालियों के साथ, तालियों की गड़गड़ाहट के साथ गूंज उठा कमरा, बच्चों की तालियों के साथ, प्रशंसा के साथ। एंड इवन द बॉयज़, और ऐसे लड़के भी, were glad to have a chance to stamp, उनको मौका मिल गया उछलने का, पैर पटकने का फर्श पर, on the floor, put their fingers in their mouths and whistle, सीटी बजाने का, अपने मुंह में उंगली डाल करके सीटी बजाने का, ऐसे लड़कों को भी मौका मिल गया। Though they were not interested in dresses, जिनको ड्रेसों में किसी भी तरह का, किसी भी तरह की रुचि नहीं थी। तो ऐसे लड़के जिनको ड्रेसों की पोशाकों में भी किसी तरह की रुचि नहीं थी, इंटरेस्ट नहीं था, ऐसे लड़के भी उन चित्रों को देख करके सीटी बजाने लगे और फर्श पर उछलने लगे। लुक पेग, विस्पर्ड मैडी, तब मैडी धीरे से बोली, देखो Peg, there is that blue one, वहाँ उस नीली वाली पोशाक को देखो, शी टोल्ड अस अबाउट, जिसके बारे में बांदा ने हमको पहले बताया था। इजंट इट ब्यूटीफुल, क्या ये सुंदर नहीं है? यस सेड पेगी, तब पेगी ने कहा कि हाँ बिल्कुल सुंदर है। And here that green one, तब पेगी ने कहा और वहाँ उस हरी वाली को देखो। Boy and I thought I could draw, मैं भी इस तरह की के चित्र बना सकती। उस तरह उसने अपनी अफसोस जाहिर किया पेगी ने कि शायद मैं भी ईश्वर करता कि मैं भी इतनी सुंदर तस्वीर बना सकती, हालांकि मैंने बनाई नहीं। अब यहाँ पर कुछ आपके कॉम्प्रहेंशन चेक है।
तो ये यहाँ पर देखिए आप पहला question, why didn't Maddie ask Peggy to stop teasing Wanda, what was she afraid of. यानी मैडी ने पेगी से ये क्यों नहीं कहा कि वह वांडा को चिढ़ाना बंद कर दे, उसे किस बात का भय था। इसका आंसर हम इस तरह दे सकते हैं कि Maddie didn't ask Peggy to stop teasing Wanda because she didn't have courage to say so. Maddie was afraid of being the next target for Peggy and other girls. She was afraid of the questions Peggy could ask her regarding her dresses, as she used to wear the old dresses. अब देखिए, अब second one, who did Maddie think would win the drawing contest, why. यानी मैडी के विचार से चित्रकारी प्रतियोगिता कौन जीत सकता था और क्यों। तो इसका आंसर देखिए आप, Maddie thought that Peggy would win the drawing contest. She thought so because she drew better than anyone else in the class. She could copy pictures in a magazine or some film stars had so that one could almost tell who it was. अब देखिए थर्ड वन, थर्ड वाला question, who won the drawing contest, what had the winner drawn. यानी चित्रकारी प्रतियोगिता किसने जीती और विजेता ने क्या बनाया था। तो इसका आंसर दे लीजिए आप, Wanda Petrowski won the drawing contest. She drew 100 designs of dresses, all of them were different and beautiful. तो प्यारे बच्चों, यहाँ ये चैप्टर नंबर 5 यहाँ पर पूरा होता है। Uh, see you again in next video. Till then keep watching my videos. Have a nice time. Thank you very much for watching.